परदान मंतरी नरेंद्र मोधी ने देश की जनता से 22 मार्श को जनता कर्फ्यू को सफल बनाने के लिए अपील की है कोरोना के खिलाफ जो जंग पुरे देश और दुनिया में लड़ी जा रही है भारत की ओर से ये पहला बड़ा प्रयास है जिसमें जनता को जनता कर्फ्यू के माध्यम से इस पूरे विशेप और गंबीरता से अपनी उपस्थिती दर्श कराने के लिए कहा गया है लेकिन माख्यूदी कॉम्मिनिसे पार्टी ने इस विशेय पर अपनी एक राय रखी है 22 मार्श को जन एकता जिवस के रॉल पे मनाने की बात की जा रही है यानि जन एकता एक जुटता दिवस जन एक जुटता दिवास के तौर पर हमारे साथ संजय पराते जी है जो मागपा के सीनियर लीडर है 36 गड़ के राज सची हो है सर ये किस प्रकार का आप लोगों क्या एक अपील भी है कह सकते हैं निश्ची तुर्प से देखें यदि इस बिमारी से लड़ना है तो सबसे बड़ी चीज है सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करने की और ये जो जनता कर्फियू का जो प्रधान मंत्री ने आवहान किया है वो बहुत ही प्रतिकात्मक है और हमारे ये कहना है कि ये सोशल डिस्टेंसिंग पर अमल करने के लिए जो बुन्यादी जो शर्ते हैं उन शर्तों को पूरा नहीं करता और इसका कोई खास प्रभाव इस बिमारी से लड़ने पर पढ़ने वाला नहीं है और दूसरे इसको आध्यात्मक्ता से जोड़ा जा रहा है कि थाली बजाओ शंक बजाओ अनुनाद होगा तो कोरोना का वाइरस भाग जाएगा रोज कमाती है रोज खाती है यदि एक माँ सोचल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करेगी तो उसकी आज जीविका का क्या होगा और यही सवाल सबसे बड़ा है और पूरी दुनिया के लिए सबसे बड़ा यही सवाल बनकर सामने आता है तो आप देखेंगे कि चाहे अमेरिका ह हो या इंगलेंड हो तमाम देशों ने जो है इस विमारी से लड़ने के लिए आर्थिक पैकेज दिया है ताकि आम जनता को आर्थिक रहात दी जा सके और दुसरा अपने स्वास्युदाओं को बेहतर बना सके ऐसी कोई गोश्टना प्रधान मंत्री ने अपने भाशन में नहीं किया है और उनका भाशल बहुत ही निराशा जनक है ये बात बिल्कुल इस पस्ट है कि जिस प्रकार से जनता कर्फ्यू को लेकर एक माहल भी बनाया जा रहा है जाइड सी बात है जनता को तो जरूर जागरुक होना होगा जैसे सब ही कह रहे हैं लेकिन ये जनता की चनता समाज में और राजनेतिक दिलों में काफी अंधर थक है स्वराज एक्सप्रेस के लिए रायपू से वीडियो जनलिस्ट प्रकार सेंग के साथ धेरेंद्र गिरी को स्वामी